हम आपके पड़ोस में, आपके पड़ोस में कल्चर वैली नाम की एक संस्था लेकर आ रहे हैं, जहां आपका बच्चा न केवल सुरक्षित होगा बल्कि मानव बनने की तरफ भी बढ़ेगा। तो इंतजार करिएगा कल्चर वैली का अपनी पड़ोस में।
Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। आज 5 जनवरी को जन्म पाए लोगों के इस खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में स्पेशल। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi, और आप हमें टिकटॉक पे फॉलो कर सकते हैं at the rate astro friend, नहीं कार्यक्रम वहां लव फ्रेंड है, at the rate astro friend zero eight, ये हमारा टिकटॉक आईडी है, आप फॉलो कर सकते हैं। आज दिनांक 5 जनवरी को जिस खास नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है वो है ज्येष्ठा, और नहीं मूल नक्षत्र, माफ कीजिएगा ज्येष्ठा कल था, मूल नक्षत्र तीन बजकर छः मिनट तक है, इसके बाद पूर्वाषाढ़ नक्षत्र रहेगा 5 जनवरी को, और आज शनि अमावस्या भी है। तो आज जिनका भी Happy Birthday है और जिनकी भी आज मैरिज एनिवर्सरी है, उन सब के लिए शिक्षा से लेकर के और सारी जानकारी एक साथ हम बता देते हैं। तो आइए अब सबसे पहले हम बताते हैं कि अगर आज आपका जन्म है तो आपकी शिक्षा कैसे जाने वाली है। जनवरी के बचे हुए दिन 25 दिन और फरवरी पूरा समय स्वास्थ्य के प्लस माइनस प्रभाव की वजह से आपकी पढ़ाई प्रभावित हो रही है। तो आपको बहुत सावधानी के साथ अपना हेल्थ फोकस करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत शुभ होगा, बहुत पॉजिटिव होगा, बहुत सकारात्मक होगा। एक और खास हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आज दिनांक 5 जनवरी को आपका जन्म है तो मूल रूप से आप बड़े रिस्क शिक्षा क्षेत्र में मत लीजिएगा। बड़ा रिस्क मतलब जैसे आपने बायो से आप मैथ, मैथ से बायो, मैथ से कॉमर्स, मैथ से एलएलबी, मतलब जैसे एकदम बहुत बड़ा चेंज ये मत करिएगा, ये आपके लिए घातक होगा। अगर आप 5 जनवरी को पैदा हुए हैं तो और एक खास बात हम आपको बता दें, किसी भी तरह से किसी भी सूरत में आप इंस्टीट्यूट मत बदलिएगा। व्यापार, व्यापार चेंज कर सकते हैं, व्यापार में कोई दिक्कत नहीं, व्यापार में कई बदलाव होंगे भी। व्यापार में आपको लोन भी मिल जाएगा, आप अपना बिजनेस एक्सटेंड कर सकते हैं, पार्टनर बदल सकते हैं आप। कब? अप्रैल से जून, अगस्त अक्टूबर के बीच में आप पश्चिम दिशा में अपने व्यापार को फैला सकते हैं। यहाँ पर कहीं आपको दिक्कत और रुकावट नहीं होगी। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा और ध्यान दीजिएगा कि अंदर से कोई आपके घात ना लगा के आपके ऊपर बैठा हो, ये आप ध्यान दे दीजिएगा बस। अगली जानकारी, प्राइवेट सेक्टर की नौकरी। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो मार्च में आप चेंज कर सकते हैं। अप्रैल का फर्स्ट वीक भी आपकी नौकरी के चेंज के लिए शुभ होगा। अगस्त सितंबर में थोड़ा बहुत बदलाव ला करके और फिर छोड़ दीजिएगा। अक्टूबर नवंबर नौकरी के क्षेत्र में आपके जो बॉस होंगे उसके साथ तालमेल थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है। अगर आप पहले से ही कुछ विशेष करना चाहते हैं तो आपके लिए एक प्रभाव अलग से दिखाई देगा कि हाँ, आप विशेष कुछ कर रहे हैं। सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी का प्रभाव बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब में आपके लिए प्रमोशन के चांसेस और स्थानांतरण के चांसेस जुलाई अगस्त 2019 में बना रहेगा। ये सकारात्मकता आपके लिए ही रहेगी और बॉस के साथ अच्छे से तालमेल बिठा के आप कर सकते हैं। थोड़ा जिम्मेदारियों को आप लेना सीखिएगा मार्च से मई के बीच में। बाकी तो हमने बता ही दिया, मार्च अप्रैल मई जिम्मेदारियों को लेकर के आप कर सकते हैं। अगर 5 जनवरी को जन्म हुआ है और आप पॉलिटिक्स में हैं या आप बिजनेस, आ, कुछ सेल्फ एम्प्लॉयड वकील वगैरह हैं तो आपके लिए सरकार से तालमेल बिठाने का बड़ा अच्छा मौका आपको मिलने वाला है। यह आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। नेक्स्ट, दाम्पत्य जीवन। यहाँ उठापटक तो भैया ज़्यादा है, एक दूसरे के प्रति विश्वास की कमी मार्च अप्रैल में सेपरेट कर सकती है। मई जून महीने में भी थोड़ी बहुत दिक्कतें तो दिखाई दे रही हैं। मई जून का महीना भी समस्या से आपको ग्रसित कर सकता है।
अगर आप 5 जनवरी को जन्म पाए हैं तो आज से लेकर के और 4 जनवरी 19 तक का जो आपका प्रभाव है दाम्पत्य जीवन का, वो संभालना पड़ेगा। बस इतना जानिएगा, कुंडली दिखा लीजिएगा, कोई बहुत बड़ी समस्या आए तो मैं बैठा हूँ। लव लाइफ में मामला ठीक रहेगा, यहाँ आप सेट कर लेंगे, सब कुछ अच्छे से सेट करके आगे लेकर के चलेंगे। तो जो रुकावटें थीं, जो समस्याएं थीं, उनका प्रभाव धीरे-धीरे सनई सनई बहुत कम हो जाएगा और आपके लिए सकारात्मक ऊर्जा बढ़ेगा और आप दाम्पत्य जीवन का भी शुभारंभ कर सकते हैं अगर 5 जनवरी को आपका जन्म हुआ है। बीमारी, बीमारी के मामले में घुटने की दिक्कत आपको परेशान कर रही है और डायबिटीज़ भी लेवल प्लस माइनस ऊपर नीचे खूब होगा, जिस पर आपको बहुत ज़्यादा अवलोकन करने की आवश्यकता, ध्यान देने की आवश्यकता है। क्या उपाय करें अगर आप 5 जनवरी को पैदा हुए हैं तो हर शनिवार 3 लोगों को कुछ खिलाना शुरू कर दीजिए, बस इतना सा करिए और फिर देखिए इसका लाभ कैसे मिलता है। और आज अगर आपकी शादी की सालगिरह है तो किसी नदी के किनारे कुछ हवन करना है आपको और 3 पीपल के पौधे पति पत्नी मिलाकर मिलकर लगा दे कहीं, बस इतना सा ध्यान दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके इस प्यार के लिए। आप हमसे 13 से 19 जनवरी कुंभ में मिल सकते हैं अपने जीवन को पूरी तरह से बदलने के लिए। Thank you so much, प्यार बनाए रखिएगा, नमस्कार। क्या आप प्ले स्कूल्स खोलने के लिए सोच रहे हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि कोई एक प्ले स्कूल के आप मालिक बने? यदि हाँ, तो आपके शहर में हम आपको एक मौका देने जा रहे हैं। जी हाँ, हम आपको एक फ्रेंचाइजी ऑफर करते हैं जिसका नाम है कल्चर वैली इन्फ्यूजिंग गॉड। क्या है ये, सारी जानकारी के लिए जो नंबर चल रहा है इस पर आप कॉल करिए और एक अच्छी संस्था के मालिक बनिए।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।